किसी का तीर किसी का कमा हो ठीक नहीं, तुहारे मुह में किसी की जवा हो ठीक नहीं, सफर शायराना के तहट दियो आने खास के में फिल में आप सभी खास मेहमानों का खास इस्तेकबाल बहुत बहुत स्वागत, संदीब कुट्टे का प्यार वरा अदा, टटो लो और रख लो, चलो आजमा लो, खुदा की कसम बाखुदा आदमी हूँ, तो दोस्तो आज का मुजब गुस्तकु है, खुदू के जाने पहचाने शायर, शमीम अबास सहाब के बुलंद और बहतरी रशायर, तो दोस्तों सबसे पहले शायर के बारे में मुक्त तसर मालुमात और उसके बाद उन기에 छुनिदा अशायर, शमी मबबाद साहब की पैदाईश 1948 की फैदाबाद यूपी उनकी मुझूदा रिहाईश मुंबई शहर किये कुछ एक मर्तबा उनके साथ मुशायरा पढ़ने का मोका मिल चुका है मुझे दोस्तों पोस्ट मॉडर्ण उर्दू पोईट्री में एक एहम नाम है शमी मबबाद साहब का उनके शमी मबबाद साहब के जो शेरी मजमुएं मनजर याँ पर शाया हैं उनमें से कुछ नाम है अच्छी सी कोई बात है ये शेरी मजमुआ दो हजार पांच में मनजर आयाम पर शाय हुआ था और दूसरा शेरी मजमुआ पर खुले तो ये शेरी मजमुआ दो हजार तेरह में मनजर आयाम पर शाय हुआ था तो दोस्तों शमीम अबास सहाब की शायरी की जो खासियत है वो मेरी नजर में यू है कि एक लबजों को बरतने का नया अंदाज उनके हाँ जो है वो बाकमाल है और यही उनकी शायरी की खासियत भी है और ताकत भी तो दोस्तों जल्दी से नज़र डालते हैं शमीम अबाद सहाब के चुनिंदा अशार पर दोस्तों एक शेर समय से एपिसोड की शुरूत करता हूँ शमीम अबाद सहाब के साल हर साल और फिर इस साल साल हर साल और फिर इस साल मुंतजिर हम थे, मुंतजिर हम हैं अब उनका ये शिर देखें याद आती है अच्छी सी कोई बात सरे शाम फिर सुभ तलक सोसते रहते हैं वो क्या थी? अब उनका ये शिर देखें उसे न मिलने की सोचा है यू सजा देंगे हर एक जिस्म पे चहरा वही लगा देंगे अब शमी मपाद साहब की गजल के तीन चार शेहर में आपसा में पेश करता हूँ तुम्में तो कुछ भी वाहियात नहीं तुम्में तो कुछ भी वाहियात नहीं जाओ तुम आदमी की जाओ तुम आदमी की जाओ तुम आदमी की जाओ नहीं अब ये शिर देखें खुल के मिलते हैं जिस से मिलते हैं खुल के मिलते हैं जिस से मिलते हैं जहन में कोई चूट चात नहीं जहन में कोई चूट चात नहीं अब ये शिर देखें शायरी है ये शायरी सहब शायरी है ये शायरी सहब ये शरीफों के बस की बात नहीं ये शरीफों के बस की बात नहीं एक अलग अंदाज एक अलग अंदाज की गजल एक अलग रंग है इस शहर में लबजों को उपरतने का एक नया अंदाज आपको दिखाई देगा एसी एक गजल के तो शेर में आपके सामने पेश करता हूं, देखें बड़ी सर्द रात थी कल, मगर बड़ी आच थी बड़ा ताउ था सभी तापते रहे रात भर, तेरा जिक्र क्या था? अलाव था सभी तापते रहे रात बर तेरा जिक्र क्या था अलाओ था अब ये शिर देखें कभी मै कदा कभी बुद कदा कभी कावा तो कभी खान का ये तेरी तलब का जुनून था मुझे कब किसी से लगाओ था इसी तालुक से एक और गजल के कुछ शेर देखी एक अलग अंदास के एक अलग रंग के शेर आ तेरे संग जरा पैंग बढ़ाई जाए जिंदगी बैठ तुझे चाय पिलाई जाए अब ये शिर देखें यार बस इतना ही तो चाहते हैं हम तुझे यारी की जाए तो फिर यारी निभाई जाए अब शमी मुपास साब का ये शिर देखें खौब दिखलाएं मगर खौब की ताबीर न दें भाड में ऐसे खुदाओं की खुदाई जाए अब उनकी एक दूसरी गदल के दो शिर देखें वो एक शक्स मेरे पास जो रहा भी नहीं वो खुद को दूर कभी मुझस से कर सका भी नहीं अब ये शिर देखें जिधर भी देखूं वही वो दिखाई देता है मजे की बात तो ये है कि वो खुदा भी नहीं मजे की बात तो ये है कि वो खुदा भी नहीं अब शमीम अबास साब के एक दूसरी देखें जमी चिलाई चीखी बिल बिलाके जमी चिलाई चीखी बिल बिलाके न जो तक रहंगी कानों पर खुदाके अब उनका ये शिर देखें तमन्ना आरजू अर्मान हसरत परिंदे उड़ गए पर फड़ फड़ाके अब दोस्तों एपीसोड के आखिर में शमी मबास साहब के अगजल के दो शेर में आपके सामने पिश करता हूँ उनके सिगनेचर शेर हैं ये किसी का तीर किसी का कमा हो ठीक नहीं तुम्हारे मुह में किसी की जबा हो ठीक नहीं ये शेर देखें जो खाक होना मुकदर है अपना रंग है खूब तुम्हार धुआ ही धुआ हो ठीक नहीं तो दोस्तों ये थे पुछ चुनिंदा अशार शमी मबास साहब की शायरी के खजाने से मुझे उम्मीद है दोस्तों ये अशार ये अपीसोड आपको जरूर पसंदाया होगा तो अगले मतबा किसी और शायर का कलाम लेकर मैं आपके सामने फिर हाजर होता हूँ तब तक चैनल को सबस्क्राइब कीजिए और हमसे जुड़े रहेए बहुत बहुत शुक्रिया